हेलो दोस्तों, let's play Barbie में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर सब लोग सो रहे हैं, चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। यहाँ पर एक नन्ही बच्ची घूमती घूमती आ रही होती है। मम्मा मम्मा मम्मा, आ, आ मम्मा, <laughs> छी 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 मम्मा, छी छी, <laughs> मम्मा छी छी मम्मा छी छी, <laughs> बाथरूम बाथरूम बाथरूम। <laughs> और फिर ये छोटी सी बच्ची पिंकी के बाथरूम में बैठकर छीछी करने लगती है। <laughs> छी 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 छी। <laughs> परी बेटा परी, कहाँ हो तुम परी? अरे ये क्या? अरे परी तुमने ये क्या किया, दूसरे के बाथरूम में छीछी कर दिया क्या? अरे बाप रे परी, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, अब वो लोग जगेंगे तो क्या कहेंगे। चलो चलो भागते हैं यहाँ से। अरे तुम भी ना एक नंबर की भोली हो, चलो चलो भागो इधर से, नहीं तो वो लोग डांटेंगे, तुमने तो छीछी कर दिया। मम्मा मम्मा। <laughs> अरे क्या परी मामा मामा कर रही हो, चलो चलो भागो इधर से, तुम भी ना। और फिर तभी यहाँ पर स्वीटी की आँख खुलने लगती है। अरे बाप रे, मुझे बहुत ही जोर से छीछी आई है, चलो जाके करती हूँ, मम्मी तो उठने वाली नहीं है, चलो मैं जाके अकेले ही जाके कर लेती हूँ। और फिर यहाँ पर स्वीटी जाने लगती है। चलो चलो भागती हूँ, बाबले बहुत जोर से आई है, चलो जाती हूँ जल्दी से। अरे ये क्या, बाथरूम कितना गंदा क्यों है? छी, इसमें तो छीछी भी है। अरे लगता है मम्मी और चाची बाथरूम साफ ही नहीं करती, कितना ज़्यादा गंदा हुआ है। इसमें तो पहले से ही छीछी है, मैं कहाँ पर करूँ? अरे मैं क्या करूँ, मुझे बहुत ही जोर से आई है। <laughs> मम्मी मम्मी चाची जल्दी आइए यहाँ पर, जल्दी से आइए, देखिए बाथरूम कितना गंदा है। अरे क्या हुआ स्वीटी, क्यों चिल्ला रही हो इतनी जोर जोर से? ये लड़की भी ना इतनी जोर जोर से सुबह सुबह कोई चिल्लाता है क्या? अरे सिद्धार्थ जी, स्वीटी को क्या हो गया है, क्यों इतनी जोर जोर से चिल्ला रही है? चलिए चलकर देखते हैं क्या हो गया उसे। ये लड़की भी ना।
अरे हाँ पिंकी जी, आप सही कह रही हैं, स्वीटी इतनी जोर जोर से क्यों चिल्ला रही है? चलिए चलकर देखते हैं क्या हो गया है।
और फिर यहाँ पर सब लोग साथ में बाथरूम के पास जाने लगते हैं। रुक जाओ स्वीटी, हम आ रहे हैं, क्या हो गया तुम्हें? हाँ आप बोलो, हम आ गए हैं, क्यों जोर जोर से चिल्ला रही हो? अरे चाची उधर देखिए, इतना बड़ा बाथरूम दिखाई नहीं देला, कितना ज्यादा गंदा है। देखिए आप लोग तो इसे साफ भी नहीं करते हैं, इसमें तो छीछी है कितना सारा। मुझे इसके अंदर छीछी नहीं करनी है, आप लोग इसे जल्दी से साफ कीजिए तभी मैं करूँगी। <laughs> जल्दी से साफ कीजिए। क्या कहा, बाथरूम गंदा है, लेकिन मैंने परसों ही तो साफ किया था। अरे
ये क्या, ये तो बहुत ही गंदा हो रखा है और उसके अंदर तो छीछी भी है, ये किसने किया? अरे ये हमारे घर में किया है क्या किसी ने? मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है।
अरे हाँ, ये तो बहुत ही ज्यादा गंदा हुआ है।
अरे मुझे तो लगता है ये किसी बाहर वाले के काम है, हमारे घर में तो ऐसा कोई भी नहीं करेगा, मुझे तो यही लगता है। अरे आप लोग तो बातों में ही लग गए, आप लोग इसे जल्दी से साफ कीजिए ना, मुझे बहुत ही जोर से आई है।
भाभी और पिंकी जी मेरी बात सुनिए, बाथरूम तो बहुत ही गंदा हो रखा है। मैं एक काम करता हूँ, जाके मार्केट से पेंट और ब्रश लेके आ जाता हूँ, इसमें कलर भी कर देंगे। देखिए ना कितना ज़्यादा खराब दिख रहा है हमारा बाथरूम, कोई मेहमान आएगा तो क्या बोलेगा। आप लोग जल्दी से बाथरूम का कचरा साफ कीजिए, मैं जल्दी से लेके आ जाऊंगा, ठीक है ना, मार्केट से पेंट और ब्रश।
अरे हाँ सिद्धार्थ, ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आइडिया है। अरे हाँ आप सही कह रहे हैं सिद्धार्थ जी, जाके ले आइए, तब तक हम बाथरूम को साफ रखेंगे और जल्दी से कलर मार देंगे, ठीक है ना?
ठीक है, फिर आप लोग बाथरूम का कचरा साफ कीजिए, मैं जल्दी से मार्केट गया और यूँ आया पेंट और ब्रश लेके, ठीक है ना।
और फिर ये बोलकर सिद्धार्थ मार्केट की ओर जाने लगता है पेंट और ब्रश लाने के लिए।
चलो चलो जल्दी जाता हूँ।
अरे बाप रे, कितना ज़्यादा बदबू आ रहा है यहाँ पर, तो पानी भी नहीं है कि फ्लश कर दूँ। चलो ऐसे ही उठा के फेंक देती हूँ, क्या कर सकती हूँ। चलो हटो स्वीटी, पता नहीं किसका काम है, मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है। अरे कोई बात नहीं पिंकी, अब जिसने भी किया हो क्या कर सकते हैं। चलो मैं जल्दी से इन, इन लकड़ियों को फेंक आती हूँ बाहर। और फिर यहाँ पर काजल बाथरूम में से लकड़ियाँ उठाने लगती है। चलो लकड़ियाँ मैंने चुन ली है। अरे स्वीटी तुम खड़ी क्यों हो, जल्दी से बाथरूम में से पत्ते साफ करो, ठीक है ना, इसे खड़ी मत रहो तुम भी ना। चलो मैं यहीं पे सारी लकड़ियाँ रख देती हूँ। अरे ये मम्मी भी ना मुझे ही काम दे दिया है, चलो जल्दी जल्दी मैं भी साफ करवा लेती हूँ, आखिर छिच्छी मुझे ही तो लगी है। अरे मम्मी ने लकड़ियाँ तो यहीं पर फेंक दिया, चलो मैं भी यहीं पर फेंक के जाती हूँ। और फिर यहाँ पर स्वीटी जाने लगती है। और फिर तभी इधर से सिद्धार्थ हाथ में पेंट और ब्रश लेकर आ जाता है।
अरे पिंकी जी मैं ब्रश और कलर लेकर आ गया हूँ। अरे वाह, आप लोगों ने तो बाथरूम बहुत ही अच्छे से साफ कर लिया है। अब चलिए जल्दी से कलर कर लेते हैं, ठीक है ना, एकदम नया जैसा हो जाएगा हमारा बाथरूम।
हाँ ठीक है सिद्धार्थ जी, पर आप अच्छी कलर तो लेकर आए हैं ना, बताइए कोई ऐसे वैसे कलर तो नहीं उठा लाया है, अच्छे कलर लेके आए हैं ना हमारे बाथरूम में लगाने के लिए। क्या कहा, कलर मुझे भी मारना है अपने बाथरूम में। रुक जाओ सिद्धार्थ और पिंकी, मैं भी तुम्हारी मदद कर देती हूँ। यहाँ पर पेंट को सब लोग अलग अलग बर्तनों में घोल लेते हैं। अरे वाह सिद्धार्थ जी, आप तो बहुत ही अच्छे अच्छे कलर लेकर आए हैं। <laughs> ब्लू, पर्पल और येलो, ये तो मेरा फेवरेट कलर है। चलो मैं जल्दी से मारना शुरू करती हूँ। और फिर यहाँ पर पिंकी बाथरूम में कलर करने लगती है। अरे वाह, ये कलर तो काफ़ी सुंदर लगेगा फ्लोर पर। चलो यहीं पर ये कलर मार देती हूँ, बहुत ही सुंदर दिख रहा है।
सिद्धार्थ जी आप एक काम कीजिए, दीवारों पे कलर करना शुरू कर दीजिए, ठीक है ना?
अरे हाँ हाँ पिंकी जी, मैं जा रहा हूँ करने के लिए, पहले अच्छे से घोल तो लूँ।
और फिर यहाँ पर सिद्धार्थ भी जल्दी जल्दी कलर करने लगता है।
अरे वाह, ये कलर दीवार में तो काफी अच्छा लग रहा है, चलो मैं यही कलर लगा देता हूँ, काफी सुंदर दिख रहा है। हमारा बाथरूम कितने दिनों से ऐसा ही पड़ा हुआ था, हमने कलर भी नहीं किया इसमें, अब तो काफी सुंदर दिखेगा। <laughs> अरे पिंकी जी आप अच्छे से कलर मारिएगा, ठीक है ना, इधर उधर मत लगा देना जल्दी जल्दी करने के चक्कर में, ठीक है ना, अच्छे से कलर लगाना।
अरे हाँ हाँ सिद्धार्थ जी, मैं अच्छे से कलर लगा रही हूँ बाथरूम में, आपसे तो अच्छा ही कर रही हूँ, आप तो दीवार से ज्यादा अपने कपड़ों पे ही कलर मार रहे हैं। <laughs>
अरे हाँ ये क्या, ये तो मेरे कपड़ों पे ढेर सारा कलर लग गया और मुझे पता भी नहीं चला। अरे मेरा फेवरेट टी शर्ट था, कहीं गंदा ना हो जाए। चलो कोई बात नहीं है, मैं जाके नहा लूंगा और जल्दी से टी शर्ट धुलवा दूंगा पिंकी जी से। चलो मेरा हाथ तो पहुंच ही नहीं रहा था, दीवार पे चढ़ के मारता हूँ इस पे कलर। अरे वाह, यहाँ पर भी तो काफी सुंदर दिख रहा है ये कलर। <laughs> हाँ, चलो थोड़ा सा और बाकी है, जल्दी जल्दी कलर कर देता हूँ।
चलो मैंने येलो कलर तो घोल लिया है, मैं भी जल्दी से कलर मारना शुरू करती हूँ, मुझे भी बहुत ही पसंद है, लेकिन कहाँ मारूँ? अरे हाँ दीवार के पीछे मारती हूँ, वहाँ पर तो अभी कलर मारा ही नहीं गया है।
अरे हाँ भाभी, आप एक काम कीजिए, जल्दी जल्दी दीवार के पीछे मार दीजिए कलर, ठीक है ना?
नहीं नहीं मम्मी, मुझे कलर लगाना है, प्लीज मुझे कलर दीजिए ना, मुझे लगाना है, प्लीज प्लीज दीजिए ना, हाँ, मुझे दीजिए, मुझे दीजिए। अरे नहीं स्वीटी बेटा, तुम अच्छे से कलर नहीं लगा पाओगी, बल्कि उल्टा तुम अपने कपड़े ही गंदे कर लोगी, ठीक है ना? तुम जाके वहां पर बैठो, मैं जल्दी से कलर लगा लेती हूँ, उसके बाद तुम छीछी कर लेना, ठीक है ना? चलो जाओ यहाँ से। क्या नहीं मम्मी, मुझे कलर करना है, पर थोड़ा सा करूँगी, प्लीज करने दीजिए ना, प्लीज मम्मी मना मत कीजिए ना।
क्या
क्या स्वीटी, तुम तो मेरी कोई बात नहीं सुन रही हो। अच्छा ठीक है, जाके कलर लगा दो, ठीक है ना, पर कपड़े गंदा मत करना। ठीक है मम्मी, मैं कपड़े गंदे नहीं करूँगी, मैं जा रही हूँ जल्दी से कलर मारने के लिए। <laughs> Thank you mummy. बताइए चाची, मैं येलो कलर कहाँ पे लगाऊँ बताइए? अरे जाके स्वीटी दीवार के पीछे लगाओ, ठीक है ना, वहाँ पर कलर अभी नहीं लगा हुआ है, पर कपड़े संभाल के, हाँ ठीक है ना, कपड़े गंदे मत करना,
नहीं तो तुम्हें पता है ना भाभी कितना ज्यादा डांटेंगी तुम्हें। अब जल्दी से जाके कलर लगाओ, ठीक है ना?
अरे ठीक है चाची, मैं अपने कपड़ों पे कलर नहीं लगाऊंगी, आप सब भी ना। <laughs> चलो चलो जल्दी से मैं कलर लगाना शुरू करती हूँ। और फिर यहाँ पर स्वीटी जल्दी जल्दी येलो कलर लगाने लगती है दीवार पर। अरे वाह, यहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहा है, चलो जल्दी जल्दी सारा कलर कर देती हूँ यहाँ पर। <laughs> मम्मी चाची यहाँ पर आइए, देखिए मैं कितना अच्छा कलर लगा ली हूँ, जल्दी से यहाँ पर देखिए।
अरे वाह स्वीटी, सच में तुम तो बहुत ही अच्छा कलर मार रही हो दीवार पर, ऐसे ही करती रहो बेटा, बहुत ही अच्छा कर रही हो तुम। चलो मैंने तो लगा दिया। पिंकी जी मैंने बाथरूम में कलर लगा लिया, मैं नहाने जा रहा हूँ, ठीक है ना?
अरे सिद्धार्थ जी ये क्या? <laughs> अरे सिद्धार्थ जी, अरे सिद्धार्थ तुम्हारा नाक। <laughs> <laughs> कितने फनी दिख रहे हो तुम।
अरे हाँ चाचू तो बहुत ही ज्यादा फनी दिख रहे हैं। <laughs>
अरे भाई आप लोग ऐसे मुंह फाड़ फाड़ के क्यों हंस रहे हैं, क्या हुआ?
सिद्धार्थ जी आपके नाक पे तो ढेर सारा कलर लगा हुआ है, आप बहुत ही फनी दिख रहे हैं। <laughs> जल्दी से साफ कर लीजिए इसे, ठीक है ना? <laughs>
क्या कहा, मेरे नाक पे कलर लगा हुआ है क्या? मैं फनी दिख रहा हूँ? अरे तभी तो आप लोग मुंह फाड़ फाड़ के इतना हंस रहे हैं। चलिए हटिए, मुझे जाने दीजिए, मैं जाके देखता हूँ। अरे मुझे तो पता ही नहीं चला कि मेरे नाक पे कलर कब लग गया है। अरे आज तो मेरी बहुत ही ज़्यादा बेइज्जती हो गई है, मुझे अच्छे से कलर करना चाहिए था।
अरे वाह, हमारा बाथरूम तो एकदम नए जैसा हो गया है, अब इसमें छिची करने में तो मजा आएगा। <laughs> अरे मैं बिना क्या बोली जा रही हूँ। <laughs> चलिए चलिए मम्मी चाची आप लोग यहाँ से जाइए, मुझे छीछी करनी है।
अरे हाँ हाँ हम जा रहे हैं। हाँ चलो पिंकी चलते हैं, मुझे हाथ भी धुलना है अपना।
चलो ये दोनों तो चली गई, अब मैं आराम से छीछी करूँगी, इसमें बैठ के मजा आएगा। <laughs>
और फिर यहाँ पर स्वीटी बाथरूम करने के लिए बैठ जाती है। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.